चाहिए इस तरह से एक LED इस तरह से एक resistor इस तरह से एक jump और wire लेंगे एक डेवाड इस तरह से पतला pin charging socket लेंगे एक 3 volt बैटरी इस तरह से वाइल का चलिए वीडियो को शुरू करते हैं इस तरह से देखिए यह बैटरी का plus side है यहां पर और यह बैटरी का minus side है यहां से देख लिजिए हम इसके plus में इस तरह से एक डेवाड लगाएंगे जो जो सफेद पट्टी है उमारे plus पे जाएगा इस तरह से चलिए solding करते हैं तरह से जहां होता है कट लगा होता है इसके side से यह माइनस होता है हमारा चलिए इसके लेग पे हम माइनस या प्लस पर किसी भी जगापे हमें इस एक किलो ओम को solding कर देंगे ताकि यह हमारा बल्ब फ्यूज ना हो चलिए solding करते हैं इस तरह से हमने LED के माइनस लेग पे इस रजिस्टर को क्या आगवा है solding कर दिये हैं हमने अब जो यह हमारा LED का प्लस है वह हम क्या करेंगे इस डैवाट के बलैक पट्टी पर इस तरह से solding कर देंगे इस तरह से solding हो गया है अब जो हमारा चार्जिंग मिन का जो स्वाकिट है अब हम उसे लगाएंगे जो हमारे इस तरह से चार्चिमिन का स्वाकिट होता है यह जो परत होती है माइनस होती है और जो बीच वारे परत होती है यह प्लस होता है तो क्या करेंगे हम इसको जो बीच वाले लेगा यह प्लस वाला इसको हम इस डावाट के इस तरह से जो निकला हुआ है डारेक्ट में इस बैटरी के माधिस पर soldING कर देंगे यह sold गैसे इस बैटरी के माधिस पर directed जो है इसे solded कर देंक कुछ इस तरह से इसकी jumper wire पर देखिए इस तरह से solding हो गया चलिए हम इसको चेक करते हैं इस तरह से हमें एक board लेंगे इसका और इसका जो wire है ये charging pin का इस तरह से इसमें हम डालके चेक करेंगे अब देखिए हमारा जो जनली लगाईए चलिए इसका हम voltage भी चेक करा देते हैं इस तरह से देखिए इस तरह से multimeter में इसका voltage चेकर आएंगे देखिए 3.78 बोल्ट इसको जब निकालेंगे देखिए इसका voltage कितना है देखिए 3.62 बोल्ट है charging को लगाएंगे अब देखिए हमारा charging होने लगाईए voltage भी 3.7 बोल्ट हो गया तिसरते बनता है हमारा charging इंडिकेटर तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही वीडियो पसंदाई लाइक केजिए चैनल को subscribe केजिए धन्यवाद